लिखा है आज का आपका दिन बहुत शुब और बहुत अच्छा मीटेगा अजी सुनिये, सब पैक कर दिया है, नौ बजे निकलना था ना? अरे, नौ बज गये? मुझे तो पता ही नहीं चला जी, वो दिव्या के बारे में इनके साथ अरे, मैं तो भूली गया, वो अगले महीने दिव्या के मामा की बेटी की शादी है, वैजे बाडा में वैसे भी अभी दिव्या की छुट्टियां चल रही है, अगर इसे भी साथ ले जाएंगे तो ये भी सब से मिल लेगी अरे, पूछ क्या रहा है, दिव्या, आपकी बेटी है, आप जब चाहें ले जाएंगे, ओके दिव्या, खुशी से जाओ पहुंचते ही फोन करोंगा, दिव्या, मामा जी को बोल दिया हम निकलने माले हैं, बोल दिया, सब रख दिया, दिव्या, बॉटल्स, कौन से बॉटल्स, वो, कार में बॉटर बॉटल्स रख दिया, रख दिया, अच्छा किया, रख दिया, अब चले, हम चलते हैं बिटा, कि अधिवस्थ का वाख भाटल दिखने रहे का रखे कि वाट्रूल के वाटल के वाटव नहीं रहे वाध्रूल के वाट्रूल दिखने रहे का रखे आप जैसा कोई नहीं इसी लिए आए लब एंजॉय करके आणा डिविया पहुंचते ही कॉल करना सासुमा इसे जल्दी वापिस भेज़ेगा इसके बिना कुछ सूचता ही नहीं भाए दिविया भाए आप जाने में यास इसे मत लगाओ इंसान की तरह ग्लास में डालके पीओ तेरी आंटी को डॉक्टर नहीं टीचर होना चाहिए था बाहर से चाहे जितने गुस्से वाली हो अंदर से एकदम सॉफ्ट है मेरे साथ एकदम गबर सिंग जैसी है लेकिन पापा के सामने पापा कहाई ये न ऐसे हो जाती है तू क्या बोल रही है मैं समझ गया हूँ नो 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 मैं दिव्या को बिल्कुल मिस नहीं कर रहा हूँ मुझे ये सेंटी वेंटी होना किसी को मिस करना ये बिमारी नहीं है बिल्कुल नहीं उसकी आदत हो गई है आदत का क्या है आदत होती है फिर छूट जाती है जब गटर बाजू में हो तो बद्बू की आदत हो जाओ रही है रहा? जूए जब मातले कने में? जूए जूए रहे रहे जाएक। जूए हलो निएक। मातले कर दो जूएक। येस्ट अलो करो निव यॉयॉॉ नीव यॉक बाता है मिलीन डॉलर कॉंट्राक्किया यूप। कुछ कबरी सुनाइगे रुको दिव्या को यह सुनाओंगा तो बहुत खुश हो जाएगी तो इतनी बड़ी न्यूज तुमने अपने पेरेंस को नहीं बताई मुझे भी नहीं बताई बड़सों से जिस गूड न्यूस के लिए तुम इंतजार कर रहे थे वह सबसे पहले दिव्या को बताई तुम्हारे मन में क्या है वो पहले पता कर लो शौर्या आई फिल इस टाइम पर यू तो थेंग ठेक केर बाई भ्र को बताई बड़ख अल एक तुम्हारे में कि बताऊ लाँ लाँ झाल वो खुशी खुशी इस दुनिया से गई है तेरी शादी देखी सबके साथ प्यार से रहते वे दिव्या को देखा शान्ती से गुजर गई उमीद नहीं थी तो इतना समझदार हो जाएगा ये दिव्या का ही असर है उस दिन तुने इस रिष्टे को ठोकरा कर फिर बाद में माल लिया ऐसे ही लिखा था ऐसी किस्मत हर किसी की नहीं होती हमेशा इसकी कदर करना सा सुर्ची नहीं हमेशा